सब्सक्राइब कीजिए the_perfect_classes channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello student, the_perfect_classes में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet नंबर 20 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों हम लोग। 3 दिसंबर 2020 की worksheet है। ओके, class 8 की सब्जेक्ट है mathematics और टॉपिक है बच्चों स्क्वायर रूट ऑफ डेसिमल्स, दशमलव संख्याओं का वर्गमूल। अब यहाँ पर लिखा हुआ है let's look at the decimal number 45.876। यहाँ लिखा है कि दशमलव संख्या 45.876 को देखो, ये यहाँ लिखा हुआ है। अब इसमें 45 क्या है बच्चों? 45 है इंटीग्रल पार्ट, इसे हम बोलेंगे पूर्णांक हिस्सा, और ये है डेसिमल पार्ट, इसे बोलेंगे हम दशमलव हिस्सा, ठीक है, क्योंकि ये दशमलव के बाद वाला हिस्सा है। So left side of decimal is integral part and right side of decimal is decimal part. इससे हमें क्या पता चला कि दशमलव के जो बाईं ओर हिस्सा होता है वो क्या होता है, उसे तो हम इंटीग्रल पार्ट कहते हैं, पूर्णांक, और जो इधर होता है हिस्सा दाईं तरफ उसे हम दशमलव भाग कहते हैं। To find the square root of decimal number keep some rules in your mind. दशमलव संख्या का वर्गमूल निकालते हुए निम्नलिखित नियमों का ध्यान रखें। फर्स्ट पॉइंट है make pair of integral part and decimal part separately. पूर्णांक हिस्से और दशमलव हिस्से के अलग-अलग जोड़े बनाएं। Making pair start from decimal from integral as well as decimal part. पूर्णांक हिस्से और दशमलव हिस्से के जोड़े दशमलव स्थान से बनाने शुरू करें, मतलब यहाँ से बनाने शुरू करने, ये रहे, ऐसे बनाते जाइए दशमलव के बाद से दो दो के जोड़े बनते हैं, दो संख्याओं का एक जोड़ा बनता है, ठीक है बच्चों। अब आगे देखिए, put bar on pair for convenience, सुविधा के लिए क्या करना है, जोड़ों पर बार लगा दीजिए। जैसे यहाँ पर बार लगा हुआ है, ये बार है ना, ये ऊपर बार लगा हुआ है, ऐसे एक एक जोड़े पर। Now find the square root of number, और फिर साधारण अंक की तरह, ठीक है, जैसे नंबर का संख्या का वो निकलता वर्गमूल, ऐसे ही आपको वर्गमूल ज्ञात करना है। Let's express the number four five point eight seven six in terms of pair. दशमलव संख्या four five point eight seven six लेते हैं हम और करते हैं इसे, ठीक है, और इसका पेयर बनाते हैं। फर्स्ट एक इंटीग्रल पार्ट, सबसे पहले पूर्णांक हिस्सा 45 लिया, ठीक है, 45, starting pairing from units place 45, और इकाई के अंक जो दिए हुए हैं यहाँ पर 45, उससे हमें क्या करना है, स्टार्ट जोड़े बनाने शुरू करने हैं। नाउ टेक डेसिमल पार्ट, अब हमने डेसिमल पार्ट लिया point eight seven six. Now pairing from decimal side, अब हमें डेसिमल साइड से मतलब इधर की तरफ, दशमलव से इधर राइट हैंड साइड की तरफ हमें पेयर बनाने, ठीक है। ये पेयर बन गए और यहाँ बार भी लगा दिए हैं। After applying the rules number look like that, मतलब हमें ये रूल अप्लाई करके कि हमने पेयर बना दिए, बार लगा दी, हमें ऐसी संख्या मिलेगी देखने के लिए। अब आगे देखते हैं, find square root of two point seven two two five, हमें इसका स्क्वायर रूट निकालना है। Make pair the number using bar, अब हमको हमको क्या करना है, बार का यूज़ करना है इसका पेयर बनाते हुए। तो देखिए यहाँ पर टू का तो पेयर बन नहीं रहा, तो बच्चे इंटीग्रल पार्ट का हमें पेयर नहीं बन रहा तो हम इसे ऐसे सिंपल छोड़ देते हैं। और इसका बन रहे हैं पेयर सेवेंटी टू और ट्वेंटी फाइव का, तो इसके ऊपर हमने बार लगा दिए। अब हमें निकालना कैसे है, स्टेप टू कैसे है, ये देखिए यहाँ पर एक संख्या है टू, अब हमें इस संख्या को इतने से ही गुणा करना है, ठीक है। जैसे एक की गुणा करी हमने एक से, तभी तो यहाँ एक आएगा, ठीक है, और वो भागफल में भी आ जाएगा। जो संख्या हमें यहाँ रखनी है वही संख्या हमें इसके नीचे रखनी है। इसमें एक एकम एक यहाँ आ गया। अब यहाँ पर देखिए दशमलव है तो ये वाला दशमलव हमने यहाँ लगा दिया। अब क्या हुआ कि यहाँ दो में से एक गया, एक बचा नीचे। अब हमें क्या करना है बच्चों, इन दोनों संख्याओं को जोड़ लेना है, ठीक है। इसे हमें गुणा करके दो आया। अब हम क्या कर लेंगे, अब हमें नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, इन दोनों को जोड़ना है। वन और वन टू हो गए, टू यहाँ पर लिख लिया हमने। अब हमें कोई ऐसी संख्या लेनी है। अब देखिए वन पॉइंट एक पेयर हमने यहाँ उतार लिया, हो गया वन पॉइंट सेवन टू। अब वन सेवेंटी टू आ जाए, इतना नियरेस्ट लाने के लिए हमें हम ट्वेंटी सिक्स में मतलब टू में किसकी यहाँ भी और यहाँ भी किसे रखें और फिर मल्टीप्लाई करें कि इतना आ जाए। अगर देखिए हम ट्वेंटी फाइव रखते हैं, मतलब फाइव ही हम यहाँ रखते हैं, फाइव ही इसके नीचे रखते हैं, तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन और टू ट्वेल्व, वन ट्वेंटी फाइव आएगा, कम आएगा। तो फिर हम यहाँ सिक्स रख लेते हैं दोनों साइड ऊपर नीचे, और सिक्स की ट्वेंटी सिक्स से मल्टीप्लाई करी तो वन फिफ्टी सिक्स आ गया, ठीक है बच्चों। और फिर यहाँ पर क्या आया, माइनस करके सिक्सटीन, फिर हमने ऊपर से दूसरा पेयर उतार लिया, ये रहा ट्वेंटी फाइव, ये यहाँ से आया ना देखिए। तो फिर क्या हुआ है बच्चों, अब हम क्या करेंगे, जैसा हमने पहले ऊपर प्लस किया वन वन टू यहाँ पर, अब हम ट्वेंटी सिक्स को और सिक्स को प्लस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, थर्टी टू, ठीक है। अब हमें कोई ऐसी संख्या देखनी है जो हम यहाँ भी रखें और यहाँ भी रखें और वो इतनी आ जाए, तो ऐसी संख्या पाँच है, हमने पाँच यहाँ भी रखा यहाँ भी, फिर इसकी हमने मल्टीप्लाई कर दी, ये संख्या आ गई, पूरी पूरी कट गई। तो अब हमें ये मिल गया यहाँ पर वन पॉइंट सिक्स फाइव, ठीक है।
वन पॉइंट सिक्स फाइव मिल गया। तो ये हमारा आंसर है। ऐसे ही आपको करने हैं बाकी सम्स। ऐसे ही देखिए यहाँ पर दिखाया हुआ है, यहाँ पर भी क्या है, find square root of zero point nine up to the three decimal place. तीन दशमलव स्थानों तक हमें, अब देखिए इसमें तो दो ही संख्या है बच्चों, तो हम इसमें पेयर बना लेंगे, हम ज़ीरो अपने पास से लगा लेंगे, नाइन के साथ ज़ीरो लगाई, हम ये ज़ीरो इधर ऐड नहीं करेंगे, इधर ऐड करके कुछ फ़ायदा भी नहीं है, ठीक है। और पेयर बनाने के लिए इधर संख्या है तब भी हम ऐड नहीं करेंगे, हम इधर ज़ीरो लगाकर पेयर बना सकते हैं क्योंकि दशमलव के तीन स्थानों तक निकालना है, थ्री डेसिमल प्लेस तक हमें स्क्वायर रूट फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, step first, making the pair using bar, bar का यूज़ करते हुए हमने पेयर बना लिए। Put five zeros for finding square root up to three decimal place. हमें क्या करना है, कम से कम जो संख्या है पॉइंट के बाद उसके बाद फाइव ज़ीरो तक लगाएंगे, तब जाकर हमें तीन थ्री प्लेस तक के हमें यहाँ पर ये मिलेगी। तो हम सॉल्व करके देखते हैं बच्चों कैसे किया हमने। देखिए यहाँ जो ज़ीरो पॉइंट है वो हमने एग्जैक्ट ऐसे ही लिख दिया क्योंकि इसमें तो हम किसी को भाग नहीं दे सकते। अब हम पर पहला पेयर है नाइन्टी, ठीक है। अब नाइन्टी को हम किससे, कोई संख्या ऐसी लें जिसे हम यहाँ भी रखें यहाँ भी रखें और उसे हम उस उसी संख्या से, मतलब हमें ये स्क्वायर रूट निकालना है ना, तो हमें ऐसी ही संख्या लेनी है जिससे हम डिवाइड कर लें। तो हमने यहाँ नाइन रखा, यहाँ भी नाइन नाइन सा एट्टी वन होते हैं, तो फिर नाइन बच गया हमारे पास। यहाँ पर हमने एक पेयर ये ज़ीरो ज़ीरो का यहाँ उतार लिया और ये नाइन हमने यहाँ भी लिख दिया भागफल में। अब नाइन और नाइन को हम क्या करेंगे बच्चों, प्लस करेंगे, ठीक है। तो ये एटीन आ गया। अब ऐसी कौन सी संख्या रखें यहाँ पर हम जिससे ये चला जाए, कौन सी संख्या का वर्गमूल से हम मल्टीप्लाई करें, तो फोर फोर ज़ा करेंगे तो सिक्सटीन और फिर फोर एट ज़ा, फिर फोर वन ज़ा, मतलब वन एट्टी फोर से फोर की मल्टीप्लाई की तो सेवन थर्टी सिक्स आ गया। अब इसे इसमें से माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा बच्चों, वन सिक्सटी फोर आ जाएगा। ऊपर से एक और पेयर उतार लिया, ठीक है। अब इन्हें टोटल कर देंगे, one eighty four plus one, one eighty four plus four को तो वन एट्टी एट आ गया। अब किससे मल्टीप्लाई करें, अब एट को एट से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया और ये शेषफल बच गया। अब हमें यहाँ तक करने के बाद क्या मिला कि हमें थ्री डेसिमल नंबर्स तक हमें ये स्क्वायर रूट मिल गया, तो ये हमारा सॉल्व हो गया। ये थोड़े टिपिकल्स हैं बट आप समझेंगे तो आप इजीली कर पाएंगे। अब आगे देखते हैं बच्चों, ये एक्सरसाइज है, find out the square root of the following decimal numbers.
Up to three decimal places. हमें क्या करना है, दशमलव संख्याओं को वर्गमूल ज्ञात करना है तीन दशमलव स्थानों तक, जैसे कि अभी हमने लास्ट एग्जाम्पल में देखा, ऐसे ही हम करेंगे। यहाँ पर देखिए हम इसके पेयर बना लेंगे। ट्वेंटी थ्री पर हमने बार किया ये इसके पेयर पर, फिर फोर्टी फाइव का पेयर, फिर देखो थ्री का पेयर नहीं बन रहा था तो हमने एक ज़ीरो लगाकर इसका पेयर बना लिया, फिर एक और पेयर ज़ीरो ज़ीरो का ही बना लिया। अब हम सॉल्व करेंगे, किसके स्क्वायर से सॉल्व करेंगे, यहाँ किसके स्क्वायर से जाएगा ट्वेंटी थ्री, फोर के स्क्वायर से, तो फोर हमने यहाँ रखा, फोर ही हमने यहाँ रखा, फोर फोर ज़ा कितना हो गया सिक्सटीन। जो संख्या हमें यहाँ रखनी है वही हमें सेम नीचे रखनी है, ठीक है। इसके स्क्वायर से कर रहे हैं और वही संख्या यहाँ भागफल में आ जाएगी, फोर फोर ज़ा आया क्योंकि सिक्सटीन, अब बचा बच्चों सेवन, ठीक है। ऊपर से एक पेड़ उतार लिया फोर्टी फाइव, और देखिए ये फोर और ये वाले फोर को प्लस कर दिया तो ये एट आ गया। अब कोई एक संख्या यहाँ भी रखनी है और यहाँ भी रखनी है, ठीक है, यहाँ भी रखेंगे यहाँ भी रखेंगे। ऐसी संख्या जो मल्टीप्लाई करके कितने से कि, किसके नियरेस्ट आ जाए सेवन फोर्टी फाइव के। तो अगर हम इसे एट से मल्टीप्लाई करते हैं, एट एट ज़ा, ठीक है, तो ये आ जाएगी सिक्सटी फोर का फोर। ऐसे ही ये सेवन ज़ीरो फोर मिल गई हमें। अब हमें हमने इसमें से इसे माइनस किया फोर्टी वन आ गया, ऊपर से एक और पेयर उतार लिया थर्टी का, और ये एट्टी एट और एट मिलकर प्लस करके आ गए नाइन्टी सिक्स। अब ऐसी कौन सी संख्या करेंगे तो फोर के स्क्वायर रूट से स्क्वायर रूट से इसे मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। इससे मल्टीप्लाई करके कौन सी संख्या आई, ये वाली संख्या आ गई थ्री एट फाइव सिक्स। अगर इससे ज़्यादा लेंगे फाइव फाइव से करेंगे तो ज़्यादा हो जाएगा इससे, ठीक है। अब इससे इसे माइनस किया तो टू सेवेंटी फोर आया। अब इन सबको जोड़ दीजिए, nine sixty four plus four, nine sixty four plus four किया तो कितना आ गया नाइन सिक्स एट आ गया। अब कौन सी संख्या रखेंगे, टू रख लेंगे, तो टू से ये संख्या आ गई। अगर थ्री रखेंगे तो ज़्यादा हो जाएगी इसलिए टू ही रखेंगे। ये हमारे पास शेष बच गया। और यहाँ पर क्या हुआ बच्चों, ये थ्री डेसिमल प्लेस तक हमें ये स्क्वायर रूट मिल गया, ये इसका आंसर होगा, ठीक है। ऐसे ही आपको करना है, ठीक है बच्चों। अब आगे देखते हैं सेकंड वन पॉइंट सिक्स सेवन, ठीक है। अब वन पॉइंट सिक्स सेवन को कैसे करेंगे हम, देखिए। आप देखिए यहाँ पेयर बना लिए हमने, यहाँ इंटीग्रल पार्ट के और ये डेसिमल पार्ट्स के सिक्सटी सेवन, ठीक है, ज़ीरो ज़ीरो के पेयर बन गए, यहाँ ज़ीरो ज़ीरो के पेयर बन गए। अब वन जो है, वन तो वन से ही होगा, वन वन ज़ा वन वन ज़ा वन। अब यहाँ वन का स्क्वायर रूट लेना है हमें, यहाँ भी वन रखना है, यहाँ भी वन रखना है, तो ये वन हो गया। ठीक है, तो पूरा पूरा चला गया। अब ये वाला पॉइंट कहाँ आ गया, ये यहाँ पर आ गया। ठीक है, यहाँ पर। अब ये एक पेयर उतार लेते हैं सिक्सटी सेवन हम यहाँ पर, और इस वन वन को प्लस करके ये टू आ गया यहाँ पर। ठीक है, one plus one equal to two आ गया। अब इसे किससे, टू के स्क्वायर रूट से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी फोर आ जाएगा। अगर थ्री से करेंगे तो बच्चों ज़्यादा आ जाएगा। फिर आएगा, सॉरी यहाँ अगर थ्री करते हैं तो देखो थ्री से करते हैं तो कितना आ जाएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ठीक है वो ज़्यादा हो जाएगा सिक्सटी सेवन से, इसलिए हम यहाँ टू रखेंगे। ठीक है, ये नहीं करेंगे, टू रखेंगे, फोर्टी फोर आ जाएगा, इसे इसमें से माइनस करेंगे ट्वेंटी थ्री, और ट्वेंटी टू प्लस टू को जोड़ देंगे तो ट्वेंटी फोर आ जाएगा। अब यहाँ पर हम नाइन के स्क्वायर रूट से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ ये वाली संख्या आ जाएगी। ये वाली संख्या आने के बाद हमारे पास यहाँ बचेगा इसे माइनस करके फिफ्टी नाइन, और ये ज़ीरो ज़ीरो का पेयर उतार लेंगे ऊपर से, और ये जो है ना टू फोर्टी नाइन प्लस नाइन को जोड़कर ये संख्या आ जाएगी हमारे पास टू फिफ्टी एट। फिर यहाँ टू के स्क्वायर रूट से फिर से मल्टीप्लाई कर देंगे इस पूरी संख्या की, तो ये वाली संख्या आ जाएगी। ठीक है, अब जितनी हमें संख्या यहाँ रखनी है उतनी यहाँ रखनी है, बस आप इतना ध्यान रखना। तो ये बचा, तो हमारे पास देखिए ये आ गया पॉइंट में one point two nine two, three places तक है डेसिमल के, इसका डेसिमल पार्ट्स के थ्री प्लेसेस निकाल लिया हमने, ये आपका सॉल्व हो गया। अब आगे देखिए बच्चों, आगे ये वाला है two eighty nine point seven. तो देखिए हम करेंगे पहले वन वन ज़ा वन, ठीक है, वन यहाँ भी रखेंगे हम, यहाँ भी रखेंगे, फिर इस वन वन को प्लस करेंगे तो ये यहाँ पर टू आ जाएगा। अब यहाँ सेवन सेवन ज़ा, ठीक है, सेवन सेवन ज़ा कितने हो गए फोर्टी नाइन, फिर सेवन टू ज़ा फोर्टीन और फोर एटीन, ये आ गया। ठीक है, इसे इससे मल्टीप्लाई की ट्वेंटी सेवन को सेवन से, इस वाले ट्वेंटी सेवन को ट्वेंटी इससे मल्टीप्लाई की। आप क्या करेंगे, यहाँ पर पॉइंट है तो ये वाला पॉइंट यहाँ लगा देंगे। ठीक है, सेवन टाइम्स गया, इसे यहाँ लिख दिया। अब यहाँ पर ऊपर से एक पेयर उतार लेंगे सेवेंटी का, ये इनफ नहीं है इसलिए एक और पेयर उतार लेंगे। अब हमने ये दो पेयर उतारे एक साथ, हमें यहाँ ज़ीरो लगानी पड़ी है। ठीक है बच्चों, तो ये ज़ीरो हमें यहाँ भी लगानी पड़ेगी, ये लगा दी हमने। अब ये किससे जाएगा, टू से चला जाएगा, ये टू से, टू नीचे रखा, टू यहाँ भी रखा, इससे मल्टीप्लाई की इस पूरी संख्या की, तो ये आ गई। अब इसमें से इसे माइनस किया तो ये आ गया, फिर एक ज़ीरो हमने यहाँ भी लगाई, एक और पेयर उतारने के लिए एक ज़ीरो हमने यहाँ भी लगाई, ठीक है, यहाँ भी लग गई। तो ये हमें पूरी ये संख्या मिल गई। अब हमें आगे से सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही करना है आपको। ठीक है, अब लास्ट देख लीजिए, ये है। अब हम इसे निकालेंगे, टू टू ज़ा फोर, वन से नहीं जाएगा, फोर है यहाँ तो टू टू ज़ा, यहाँ पेयर है फिफ्टी सिक्स का और फोर अलग है तो इसलिए टू टू ज़ा से ही जाएगा, ये फोर आ गया। वही टू हम यहाँ लिखेंगे क्योंकि स्क्वायर रूट निकालना हमें। फिर उसके बाद क्या करेंगे बच्चों, ये फिफ्टी सिक्स पेयर हम यहाँ लिख देंगे, ठीक है, और इन टू और टू को प्लस करके फोर यहाँ लिख देंगे। अब ये किससे जाएगा, वन से, वन वन ज़ा वन, ठीक है, फोर्टी वन को मल्टीप्लाई करेंगे वन से तो फोर्टी वन आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, ये वाला डेसिमल आप यहाँ लिख देंगे। अब आगे सॉल्व करेंगे ऐसे ही। अब नेक्स्ट पेयर लेंगे, ये हमने यहाँ लिख दिया, ठीक है। अब ये कैसा आया, यहाँ भी हमने थ्री रखा, यहाँ भी, फिर इससे इस पूरी संख्या को हमने मल्टीप्लाई किया तो ये आ गई, फिर इसमें से इसे माइनस किया तो ये संख्या आ गई, ऊपर से हमने ये पेयर उतार लिया। अब फोर फोर टू थ्री में थ्री प्लस करेंगे तो कौन सी संख्या आ गई, ये आ गई यहाँ तक। अब ये फाइव और फाइव को मतलब फाइव से मल्टीप्लाई करी, जो संख्या हमें यहाँ रखनी है वही हमें यहाँ रखनी है, इससे मल्टीप्लाई की तो ये जाएगा इसके नियरेस्ट। फिर क्या होगा, ये संख्या बची, एक पेयर हमने ऊपर से ले लिया, और फिर क्या होगा, ये वाली जो संख्या थी चार हज़ार दो सौ पैंसठ, इसमें पाँच को ऐड करेंगे तो ये आ जाएगी फोर टू सेवन ज़ीरो, ये हमने यहाँ लिख ली। अब हमने यहाँ संख्या रखी सेवन सेवन, इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा बच्चों, फिर ये शेष बचेगा और फिर ये सेवन हम यहाँ भी रख देते हैं ऐसे ही, तो ये हमें मिल गया इसका आंसर twenty one point three five seven, ये आपका आंसर है, ये लिखा हुआ। ठीक है, तो आपकी worksheet सॉल्व हो गई स्टूडेंट्स। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.